दोस्तों यह देख सकते हैं मेरे पास यह टी आई परोका जो कि एच एच एफ साथ सो पचास इन्टू आठ ओम्स को यह दिखा रहा है जो कि यह देख सकते हैं यह टी आई परोका बोर्ड है जो कि इसको किस एच एच एफ में लगाना है बहुत सारे भाई नहीं जानते हैं औ दोस्तों आज मैं फिर से में अपना अपलोग के बीच में एक छोटा सा जानकारी लेकर के आया हूं आप लोग वीडियो को एंड तक देखे तभी आप लोग समझ पाईएगा मैं आज आप लोग के सामने में तीन एचप के बारे में मैं जानकारी दूँगा कि कौन सा एचप सही है और कौन सा एचप खराब होता है और कौन सा अचा बहतरिंग चलता है, लास्टिंग करता है और कौन सा आपके DJ में यूज करना है, कौन सा प्रोग्राम में यूज करना है आज आप लोग ध्यान से अगर सुनियेगा तो आपका सारा कनफ्यूजन दूर हो जाएगा तो आज मेरे चैनल पर अगर नए है तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा ज़्यादा सेर कीजिए तो मैं ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करूंगा अगर विडियो को आप लोग end तक देखते हैं तो आप लोग को पुरा समझ पाएंगे कौन सा DJ में यूज करना है और कौन सा live program में यूज करना है बहुत सारे भाई क्या करता है जो new DJ वाले भाई होते जो कोई सा भी HF लगा देते हैं और live program उसको खराब हो जाता है मैं होता है live program तो मैं ज्यादा वीडियो को लंबा नहीं करूंगा पहले मैं आपको दिखाता हूँ तीनों एचिप का फिर से मैं आपको बताऊंगा कोन सा live program में लगाना है और कोन सा DJ में यूज करना है क्यूंब तो ये देख सकते है मेरे पास ये sound ये एक HF है और ये देख सकते है अगर सुनते हैं लेंड को सब्ज़ Ό Cantonale 7 आपको पूरा समज़ पाएंगे ये देख सकते है हाँ सब्सक्रेश का दिख शेखbean में लिख सानttा है और यह देख सकते हैं यह साथ वाट का अंदर आता है जिसको 450 आप बोलते हैं यही एचेप 450 हुआ और यह देख सकते हैं यह आपका ATI PRO का हो गया जो कि इसका मैं मोडल नमर में आपको दिखा देख सकते हैं दोस्तों यह ATI PRO का प्रांडिंग किया गया है अब मैं इसको मोडल नमर आप लोग देख सकते हैं इसका A800 है जो कि 8 OMS का है और देख सकते हैं 110 वाट का है देख सकते हैं आप लोग ध्यान से देखिए 110 वाट का है और यह जो है आपको 220 वाट मैक्स लिखा है मतलब 110 वाट का इसका पावर है और 220 वाट का मैक्सिमम पावर है यह देख सकते है आप इसको किस में यूज करना है मैं ध्यान से बताऊंगा आप लोग वीडियो अगर एंड तक देख चाहें तो मैं तीनों या चप के बारे में बताऊंगा कि यह एटी आई परोका हो गया जो कि इसका में मोडल नमर दिखाता हूं देख सकते हैं यह परांडिक किया गया है जो कि इसका मोडल नमर है जो कि यह 450 देख सकते हैं यह 8 हम्स का है और यह 60 वार्ड से लेकर के 120 वार्ड इसका मैक्सिमम पावर है और देख सकते हैं यह किस तरों का लोख है अब मैं बताता हूँ यह HF जो है तीनो HF यह कौन सा कहां पर कैसा यह बजेगा और किस पर इसका यूज करना है आप लोग ध्यान स जाते हैं आप लोग ध्यान से वीडियो देखिए अगर अच्छा वीडियो लगे तो लिक लाइक जरूर कीजिए तो मैं यहां से स्टार्ट करता हूँ यह देख सकते हैं यह साउंड कंपनी का है जो कि यह एटियाई परो के तुलना में यह उतना बहतरिंग नहीं रहता है यह भी खराब नहीं है मैं खराब नहीं बोल रहा हूँ यह भी कंपनी बहुत बहतरिंग है अगर इसको आप लाइब प्रोग्राम में चलाते हैं तो यह बहतरिंग चलेगा यह जल्द खराब नहीं होगा और इसको चलाने के लिए क्या क्या चीज़ आपको लगाना परेग वो भी मैं दिखाऊंगा वीडियो को एंड में आप लोग जरूर बने रहें और इसको आप लाइब प्रोग्राम में लगा सकते हैं इसको लाइनर में लगा सकते हैं इसके डीजे भी बहुत सारे भाई यूज करते लेकिन डीजे में ज्यादा प्रेसर आने के बजों से 1510 वार्ड का है यहह अच्प में आप डीजे में यूज कीजी यह प्रोग्राम का लाइग नहीं है अगर इससे प्रोग्राम करते हैं तो आप लोग का सीटी बहुत बार मारेगा और सीटी जलद-जलद मारेगा इससे आप प्रैसान वह जाएगा जलद कंट्रोल नहीं कर पाईएगा तो आपको सको अपड़ीज़ में यूज करना है और इसको डीजे में यूज कीजिए, बहतरिंग रहेगा, बहुत सा बहतरिंग जनकार रहता है, मैं इसका टेस्टिंग वीडियो भी मैं बहुत जल्द डालूंगा, आप लोग हमारे चैनल को जोईन करके रखिए, और ये जो है सबसे हिट मोडल, ये सबसे हिट मोडल है, जो बहुत सारे भाई डीजे में भी यूज करते हैं, और प्रोग्राम में भी चलाते हैं, तो इसको आप प्रोग्राम में लगा सकते हैं, ये दोनों में चलने में सक्छम है, और ये जल्दी कटेगा, नहीं जल्दी जलेगा, इसको जल्दी नहीं जलने का मतलब है इसका बोड इसका बोड आप अच्छे से लगाएं मैं बोड भी दिखाता हूं आप लोग को किस तरों से कौन सा बोड यूज करना चाहिए और इसमें कौन सा बोड यूज करना चाहिए दोस्तों यह देख सकते हैं मेरे पास यह ATI परो का जो कि अच्छेप 750 इंटू 8 होम्स को यह दिखा रहा है जो कि यह देख सकते हैं यह ATI परो का बोड है जो कि इसको किस हैफ में लगाना है बहुत सारे भाई नहीं जानते हैं और किसी भी तरों का कोई भी हैच्छेप में लगा देते हैं इसी की चक्र से आपका एच्छेप बार बा edit to skip कर देखते हैं तब आप लोग को समझ नहीं पाते हैं तो आपको ये बोड जो है अब ये बोड इसमें नहीं लगाना है इसमें आप अवर लगाते हैं तो ग्रतेम आपका जल जाएगा एचिल भी जल सकता है तो आपको ऐसा गलती नहीं करना है ये जो बोड है यो इसमें नहीं लगाना है ये बोड जो देखरे जो मेच करता है वो लगाए और आप लोग जो वीडियो देखते हैं यूटूब पे कमपिश्टर लगाए अगेरा बगेरा चीज बोलते हैं लगाने के लिए सब मत लगाईए कभी आप लोग सस्क्सेस्फुल नहीं हो पाईएगा तो भाई का वीडियो आप लोग को कैसा लगा मैं यही छोटा सजानकारी दिया हूँ अगले वीडियो में टेस्टिंग डालूँगा इसका तेनों का कौन सा बहतरिंग चलता है तो वीडियो को अगर नए हैं आप लोग तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लिजिए मैं बह वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए जहिन दोस्तों नमस्कार